जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई साइड होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी, जोमेल इस पचास मिलीग्राम टैबलेट टाइब दो डाइबिटीज मेलिटिस के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवा है, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम के साथ इसे बलड शुकर लेवल को नियं धारत किया जाता है, जब आहार और व्यायाम या अन्य दवाएं अकेले बलड शुकर लेवल को नियंतरित करने के लिए पर्याप्त साबित न हो, इसे अकेले या डाइबिटीज की अन्य दवाओं के कॉंबिनेशन में लेने की सलाह दी जा सकती है, इसे भुजन के साथ या बिन भुजन के लिया जा सकता है, डोज आपकी कंडीशन और बलड शुकर लेवल पर निर्भर करेगी, डॉक्टर की सलाह अनुसार ही इसका इस्तिमाल करें, अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे हर दिन एक नियत समय पर लिया जाना चाहिए, जब तक आपके डॉक्टर द्वारा सलाह न दी जाए तब तक दवा लेना बंद न करें, इस दवा के सेवन के दोरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े देशानिर देशों का गंभीरता से पालन करें, आपकी जीवन शेली डाइबिटीज को नियंतरत करन में एक बड़ी भूमिका निभाती है, जोमेल इस 50 मिली ग्राम टैबलेट के सबसे आम साइड इफेक्ट हाइपोग्लाइसीमिया, कपकपी, सिर्दर्द, चक्कराना, ठकान और मिचली आना है, हाइपोग्लाइसमिया जैसे की हलका सिर्दर्द, चक्कराना, बेहोशी और लक्षनों को पहचानना और इनसे निपटने के तरीके जानना आवश्यक है, आप शुगर या ग्लूकोस केंडी साथ रखें और अगर आपको किसी लक्षन का अनुभव हो तो आप इसे ले सकें, यदि दुशप्रभाव दूर नहीं होते हैं या आपको परेशानी हो रही ह तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें, इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी भी केड्नी या होट की कोई बीमारी या पैंक्रियस से संबंधित समस्या हुई तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं, गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे ल इस दवा का सेवन करते समय शराब को सीमित मातरा मिले क्योंकि इससे बलड शुगर के स्तर में कमी आने का जो खिम बढ़ सकता है, दवा सही तरीके से काम कर रही है, इसकी जाच करने के लिए आपको किड्नी फंक्शन और बलड ग्लूकोज लेवल जैसे नियमिट टेस्टो पर क्लिक करें और ओल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद